गंगा दशहरा गंगा दशहरा का पर्व जेस्ट मास की सुकल पक्ष की दशमी को मनाया जाता है जेस्ट शुकल दशमी को सोमवार तथा हस्त नक्षत्र होने पर यह तिथी घूर पापों को नस्ट करने वाली मानी गई है हस्त नक्षत्र में बुद्धवार के दिन गंगा वत्रण हुआ था इसलिए यह तिथी अधिक महत्वपूर है इस तिथी में स्नान, दान, तरपन से दस पापों का नाश होता है इसलिए इसे दशहरा कहते हैं इस दिन गंगा में स्नान का विशीश महत्व है गंगा से व्यक्ति के सारे पापों का नाश हो जाता है यह जल वर्ष भर रखने पर भी नहीं सड़ता कथा प्राचीन काल में आयुध्या में सगर नाम की राजा राज्य करते थे उनके केशनी तथा सुमती नामक दूरानिया थी केशनी से अंशुमान नामक पुत्र हुआ तथा सुमती के साथ हजार पुत्र थे एक बार राजा सगर ने अशुमेघ यग्य किया यग्य की पूर्ती के लिए एक घोड़ा छोड़ा इंद्र यग्य को भंग करने ही तो गोड़े को चुराकर कपिल मुनी के आश्रम में बांधा आए राजा ने यग्य की खोड़े को खोचने के लिए अपने साथ हजार पुत्रों को भीजा घोडे को खोचते खोचते वे कपिल मुनी के आश्रम में पहुंचे तो उन्होंने यग्गी की घोडे को वहां बांधा पाया उस समय कपिल मुनी तपस्या कर रहे थे राजा के पुत्रों ने कपिल मुनी को चोर चोर कहकर पुकारना शुरू कर दिया कपिल मुनी की समाधी तूट गई तथा राजा के सारे पुत्र कपिल मुनी की क्रोधागनी में जलकर भस्म हो गई अन्शुमान पिता की आग्या पाकर अपने भाईयों को खोंचता हुआ जब मुनी की आशरम में पहुचा तो महत्मा गुरूड से उसके भाईयों के भस्म होने का सारा वरतांत कह सुनाया गुरूड जी ने अन्शुमान को यह भी बताया कि यदि इनकी मुक्ती चाहते हो तो गंगा जी को स्वर्ग से धर्ती पर लाना होगा इस समय अश्व को ले जाकर अपनी पिता के यग्य को पूर्ण कराओ इसके बाद गंगा को पृत्वी पर लाने का कारे करना अन्शुमान ने घोडे सहित यग्य मंडप में पहुचकर राजा सगर से जब व्रतांत कह सुनाया महराज सगर की मृत्यू के पस्चात अन्शुमान ने गंगा जी को पृत्वी पर लाने के लिए तब किया परन्तु वह असफल रहे इसके बाद उनके पुत्र दिलीप ने भी तपस्या की परन्तु वह भी असफल रहे अन्त में दिलीप की पुत्र भागीरत ने गंगा जी को पृत्वी पर लाने के लिए गोकर्ण तीर्थ में जाकर कठोर तपस्या की तपस्या करते करते कई वर्ष बीट गए तब ब्रह्मा जी प्रसन्न होए तथा गंगा जी को पृत्वी लोग पर ले जाने का वर्दान दिया अब समस्या यह थी कि ब्रह्मा जी के कमंडल से छूटने के बाद गंगा के वेग को पृत्वी पर कौन सभालेगा ब्रह्मा जी ने बताया कि भूलोक में भगवान शंकर के अतिरिक्त किसी में यह शक्ती नहीं है जो गंगा के वेग को संभाल सके इसलिए उच्चित यह है कि गंगा का वेग संभालने के लिए भगवान शिद से अनुगरह किया जाए महराज भगीरत एक अंगूठे पर खड़े होकर भगवान शंकर के अराधना करने लगे उनकी कठोर तपस्या से प्रसन्न होकर शिवजी गंगा को अपनी जटाओं में संभालने के लिए तैयार हो गए गंगा जी जब देव लोग से प्रित्वी की ओर बढ़ी तो शिवजी ने गंगा जी की धारा को अपनी जटाओं में समेट लिया कई वर्षों तक गंगा जी को जटाओं से बाहर निकलने का पथ ना मिल सका भागीरत के पुनहा अनुने विनय करने पर शिवजी गंगा को अपनी जटाओं से मुक्त करने के लिए तैयार हुए इस प्रकार शिवजी जटाओं से छूट कर गंगा जी हिमाले की घाटियों में कल-कल निनाद करके मैदान की और बढ़ी जिस रास्ते से गंगा जी जा रही थी उसी मार्ग में रישी जुनहुं का आश्रम था तपस्या में विग्न समझ करवे गंगा जी को पी गए भागीरत के प्रार्थना करने पर उन्होंने गंगा को पुनह जांक से निकाल दिया तभी से गंगा जन्हूं पुत्री की जानवी कहलाई इस प्रकार अनेक स्तलों को पार करती हुई जानवी ने कपिल मुने की आश्रम में पहुँचकर महाराज सगर के साथ हजार पुत्रों के भस्म अवशेशों को तार कर मुक्त किया उसी समय ब्रह्मा जी ने प्रकट होकर भगीरत के कठिन तप तथा सगर के साथ हजार पुत्रों की अमर होने का वर दिया तथा घोशित किया कि तुम्हारे नाम पर गंगा जी का नाम भगीरती होगा अब तुम जाकर आयुध्या का राज संभालो ऐसा कहकर ब्रह्मा जी अंतर ध्यान